नमस्कार मेरे नाम ग्यानिश्च्वर है और आप देख रहे हैं लाइफ सिटिस को सुपाल से बरी खबर सुपाल में कॉंग्रेस की मौझूदा सांसत रंजीत रंजन चुनाव हार गई है रंजीत रंजन मध्यपूरा के सांसत पप्पू यादव की पतनी है और बहुत मुकाबले के साथ चुनाव लड़ रही ठीक कहा जा रहा था कि वे मुकाबले में हैं लेकिन अब जब चुनाव नतीजे आए हैं तो वो भारी मतों के अंतर से सुपाल में चुनाव हार गई हैं सुपाल में जदियू के दिलकेश्वर कामत को सफलता मिली है रंजीता रंजन ने 2014 के चुनाव में दिलकेश्वर कामत को ही चुनाव हराया था लेकिन 2019 में दिलकेश्वर कामत ने रंजीता रंजन से अपना बदला साथ लिया है, मोधी लहर में रंजीता रंजन चुनाव हार गई, रंजीता रंजन के लिए चुनाव परचार करने राहुल गान ही भी आया थे, आपको पता है कि एक मौका ऐसा आया था कि सुपाल को लेक महा गठबंदन में तूट की सिटी पैदा हो रही थी, क्योंकि तेजस्य यादब नहीं चाहते थे कि रंजीता रंजन को टिकट मिले, लेकिन अब राज़त की हालत ही पतली है, कॉंग्रेस की बात छोड़ दिए, कॉंग्रेस कहीं सफलता हासिल करती हुई, नहीं दिख रह रही है, दूसरे स्थान पर सरद यादब है, जिन्हें राज़त काउमिद्वार बनाया गया, लेकिन हम मध्यपूरा की बात कर लें, तो सरद यादब और पप्पू यादब की मतों को भी जोड़ लेते हैं, तो दिने संद यादब चुनाओ जितते हैं, तो सुपाउल में रंजीत रंजन की हार हो गई है, जदिव के दिलकेश और कामर चुनाओ चीत गए हैं, मतलब ब्रांड मोधी ब्रांड निटिस सुपाउल में चला है, और लोगों ने जो खुल नहीं रहे थे चुनाओ के बड़ बोटिंग क्या होगी, लोग कई तरीके की उमीदे लगा र रखे थे, लेकिन कई एक जिट पूल बटा रहे थे कि नहीं रंजीत रंजन हार रही है, तो रंजीत रंजन चुनाओ हार गई है,